मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार कोरोना वैस्विक माहमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश्च कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश्च कर रहे हैं जहां सर्दी जुकाम खांसी बुखार यह सारे नजाने क्या क्या होता है यह मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों यह बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिति में है कि समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास्क को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सतर्क्ता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाय की संस्ताओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्क्ता दिखाने की ज़रूरत है विशेशकर कंटेंडमेंट जौन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए यह 130 करोड देश वाचों के जीवन की रक्षा करने का भ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्फिक्ता रही ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारे हो, सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए देश हो या व्यक्ति, समय पर फैसले लेने से, संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से, किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉक्डाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों, बीते तीन महिनों में, बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमा करवाए गए इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में अठारा हजार करोड रुपिय जमा हुए हैं इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान तेज गति से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोशना करने जा रहा हूँ साथियो हमारे यहां बर्शा रूत्व के दोरान और उसके बात मुख्य तौर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गनेश चतुति आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं नवरात्री हैं दुर्गा पूजा है दशारा है दिपावली हैं छटी महिया की पूजा है त्योहारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्यक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड़ रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्रक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़कर के कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्रे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्देता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वजह से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्द भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाईत्व निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स प्रेयर का रुड़े से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडीत शोसीत वन्चीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बढ़ते हुए एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे इसी संकल्प के साथ हम एक सो तीस करोड देश्वासियों को मिल जुल करके संकल्प के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्रांशना करता हूं आपके लिए भी प्रांशना करता हूं आप से आंगरह भी करता हूं आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमशा फेस कवर मांस यह हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाप परवाही मत बरती है इसी आगरह इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं दन्यवाद कामनाई देता हूं